ओम गंगणपतयै नमो नमहा बोलिये गौरी नंदन भगवान श्री गणेश्ची महराज की भग्त जनों तीनों लोकों में भगवान गजानन जैसा दयालू और क्रिपालू कोई नहीं है इनके अस्ट मिनायक रूपों की अनेक अनेक गाथाएं वेद पुराणों में वर्णी थे परन्तु इनके जन्म की गाथा अत्यन्त रोचक और परोपकारी है जिसे सुन्ने मात्र से मनुष्य के बुरे कर्मों का समूल विनाश हो जाता है और वो मनुष्य भौतिक जीवन के समस्त सुक भोग कर अन्त तहे भगवान श्री गणेश जी के चरणों में मुक्ती प्राप्त करता है तो आईए सुनते हैं श्री गणेश जी की पावन जन्म कथा श्री गणेश के चन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गणेश के चन्म की गाथा भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गणेश के चन्म की गाथा एक बार की बात है भगतों भगवान भोले नात को तप में लीन देखा तो मा गोरा के मन में सनान करने का विचार आ गया उन्होंने अपनी दो सक्यों जया और विजया को संग में लिया और सनान करने हे तु महलों में आ गई सक्खियों ने मा गौरा को उप्टन लगाया ही था कि जया के मन में विचार आया हे सक्खी द्वार पर तो कोई पहरेदार है ही नहीं यदि कोई भीतर आ गया तो सर्वनाश हो जाएगा मा गौरा ने मन में विचार किया, शरीर से उपडन उतारा, उसे मानव आकृती प्रदान की, और प्राण मंत्र फूँक कर उसमें प्राण भर दिये, और देखते देखते एक हस उस्ट बालक उनके सनमुक था, मा गौरा ने उस बालक को क्या आदेश दिया, आईए सुनाता जाओ जाकर द्वार पे बैठो और पहरा दो लगवाए, इतना ध्यान रहे बालक के कोई भी तर ना आपाए मैया को प्रणाम किया और गौर पे आके पधारे हैं, इधर के लाश पे भोले बाबा गौरा गौरा पुकारे हैं, नंदी ने भोले को बताया नंदी ने भोले को बताया मैय गईस नान है भगतों का कल्यान है करते दोरी पुत्र भगवान है गजानन्द भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते दोरी पुत्र बगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा शिव जी को जब ग्यात हुआ कि गौरा स्नान करने है तू महलो को गई है तो वो उनसे मिलने उसी ओर चल दिये। द्वार पर बालक बैठा देखा परीचे पूछा तो बालक ने बतलाया कि मैं तो अपनी माता का फुत्र हूँ और उनकी आग्या से द्वार पर पहरा देता हूँ। भोले नात ने कहा मैं गौरा का स्वामी हूँ और भीतर को जाने लगे तभी बालक ने उन्हें बीच मार्ग में रोक दिया यह देखकर नंदी भिंगी और अनिशिव गणों को अत्यंत क्रोध आया और वो बालक से युद्ध करने लगे परन्तु बालक के अधव्य साहस के आगे वे सारे के सारे हार गए अब शिव शंकर के क्रोध का कोई भी पार नहीं था और क्रोध में जब भोले नात आते हैं तो क्या क्या हो जाता है आईए सुनते हैं पीजे नेत्र को खोला शिव ने हाथ तुशूल उठाया है खीच के बालक पर था मारा उसका शीश उड़ाया है मागोरा चितकार मचाती भवन से बाहर आई है मेरे लाल को क्यों मारा है देने लगी दुहाई है पुत्र को मेरे जीवित कर दो पुत्र को मेरे जीवित कर दो वर्ना स्रिस्ट शमशान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गौरी पुत्र भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा मा गौरा ने जब कटे हुए शीश का पालक देखा तो चंडी रूप धर कर चीतकार करने लगी के यदि मेरे पुत्र को जीवित नहीं किया तो सारी स्रिस्टी को आज शमशान बना दूंगी भोले नात ने विश्णु जी से आग रह किया कि जाईए और मार्ग में जो भी पहला प्राणी मिले उसका शीश लेकर आईए विश्णु जी मार्ग में गए तो सबसे पहले एक गज बालक उनके सम्मक पड़ा उन्ही का शीश लेकर श्री विश्णु जी वापस आ गए भोले नात ने मंत्र पड़कर गज का शीश बालक के कटे धड़ से जोड दिया और बालक उन्हें जीवित हो गया चहूं और बालक की जैजेकार होने लगी अब प्रश्ण यह था कि बालक का नाम क्या हो इस पर भुले ने क्या बताया आईए सुनते हैं तुम इन गणों के इश हो बालक सो गणेश कहलाओगे मेरा ये वरदान है तुमको प्रथम तुपूजे जाओगे सबसे पहले पूजा तिहारी सबसे पहले नाम तेरा भगतों के हिरदे में रहेगा ए गणपति तो वास तेरा तुम सा उपकारी ना तोई ये मेरा बरदान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गोरी पूत्र भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है श्री गनेश के जनम की गाथा भगत जनों कैलाश परवत पर श्री गनेश के जनम की धूम मच गई नंदी को देखो धोल बजा बजा कर नाच रहा है भरिंगी को देखो सोने का थाल पीट रहा है शिवगण, शंक, मंजीरे बजा रहे हैं तीनों लोकों में भगवान गनेश की जैजै कार हो रही है ब्रह्मा जी जब गनेश जी का दर्शन करने आए तो उन्हें वेदों का ज्यान दे दिया ब्रह्मानी ने स्वर और बुद्धी का ज्यान दिया विश्णु जी ने सुदर्शन चक्र की शक्ती तो मा लक्ष्मी ने धंधान की वर्शा कर दी सभी देवी देवता अपनी अपनी शक्तियों से बाला गनेश को नवासते जाते उनके धर्शन करते और जयजय कार लगाते जाते आगे आगे क्या लीला होती है भक्तों आईए बतलाता हूं सूर्य ने अपने तेज को भगतों श्री गनेश को सौप दिया अगनी ने ज्वाला में घुने वर्शा पवन देव ने वेग दिया शिवजी के तिरशूल की शक्ति भाल गनेश में आई थी मादुर गा की आठ भुजाओं की शक्ति भी समाई थी हर कोई तुमरी जै बोले हाँ हर कोई तुमरी जै बोले करता तेरा गुण गान है भकतों का कल्यान है करते गौरी पूत्र भगवान है श्री गणेश भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा मा गौरा की प्रसन्नता को तो जैसे पंखी लग गए थे भक्तों बार बार अपने लाडले गणेश की बलईया लेती और उनकी नजर उतारती चलती भाई कार्तिक भी गणेश को देख देख कर अती प्रसन्न हो रहे थे जिस तरहे पूरे कैलाश परवत पर भगवान श्री गणेश के आगमन पर प्रसन्नता चा गई थी फीक उसी तरहे बप्पा मोर्या अपने भक्तों के जीवन में प्रसन्नता भर्षो लास यश वईभव कीर्ती और धन्धान भर देते हैं तो एक बार दोनों हाथ उठा कर मेरे साथ सच्चे हृदे से बोलिये बोलिये गौरी पुत्र देव गजानन गणेश की जिसने गणपत नाम को ध्याया मोदक भोग चड़ाया है आरति चालीसा भी गाई चंदन तिलक लगाया है उन भगतों की ववसागर से आपन नई आतारी है देव का जानन सब भगतों पे देखो सदा उपकारी है तीन लोक में देव नहीं है हाँ तीन लोक में देव नहीं है तिन सा कोई महान है भगतों का कल्यान है करते कोरिनंद भगवान है श्री गणेश भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा भगतों बड़ी महान है भगतों का कल्यान है करते गजानंद भगवान है गजानंद भगवान है श्री गनेश के जन्म की गाथा